वेलकम फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे ग्लेनमार्क साइंस के जो आईपीओ है उसका लिस्टिंग होने वाले शेयर के बारे में। ये शेयर कितना ग्रोथ कर सकता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसमें इस शेयर की जो मार्केट कैप है और इसकी जो वैल्यू है ग्रे gmp में किस प्रकार से ग्रोथ करेगा, किस प्रकार से लिस्टिंग करेगा, इस वीडियो में हम बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मान लीजिए आपने आईपीओ अप्लाई कर लिया है और आपका अप्लाई हो चुका है, लोट हो गया। उसके बाद आ, किस प्रकार से लिस्टिंग होगी, इसमें जो जो एक लोट में जो शेयर हैं ट्वेंटी बीस रहेंगे और इसकी जो लिस्टिंग डेट रहेगी आईपीओ की 6 अगस्त 2021 रहेगी। उसके बाद ये आईपीओ लॉन्च हो जाएगा। अब बात करते हैं, ये जो कंपनी काफ़ी अच्छी मैन्युफैक्चरर कंपनी है और काफ़ी अच्छे डायरेक्टिव्स हैं, काफ़ी अच्छे वॉल्यूम्स हैं और ये फार्माकोलेशन जो सेक्टर की काफ़ी अच्छी कंपनी है और ये जो मैन्युफैक्चरिंग करती है और सप्लाई करती है बहुत अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स। अब बात करते हैं इसके प्रोडक्ट्स क्या है। हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं, लगभग 120 है। कस्टमर जो ऑल वर्ल्ड के अंदर हैं वो 540 पर अच्छे अच्छे ग्रुप हैं और जो इसकी जो ग्लोबल मार्केट है काफ़ी अच्छी है। इसमें कई देश आते हैं, अमेरिका या बहुत सी बड़े बड़े देश आते हैं और काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। और इसकी जो लोकेशन है काफ़ी अच्छी लोकेशन, तीन लोकेशन पर ये कंपनी आर एन डी के द्वारा सेंटर्स हैं और काम करती है। अब बात करते हैं इसके मार्केट कैप की। यदि हम मार्केट कैप देखें तो 8000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैप रहने वाली काफ़ी अच्छी है और इसके शेयर की जो अलॉटमेंट है छः सौ पचानवे रुपये से 720 के अराउंड है और जो फर्स्ट लोट का जो प्राइस रहेगा 14,400 के आसपास रहेगा। अब बात करते हैं gmp मार्केट में इसका प्राइस कितना रहने वाला है। यदि हम gmp में इसकी तुलना करें तो इसकी जो बढ़वार रहेगी 136 से 38 रहेगी और मैक्सिमम रहेगी 300 के पार, यदि उसका जो प्रोडक्ट है या फिर स्लीपर लेटर के बाद। इस प्रकार से जो ग्लेनमार्क लाइफ जो साइंस है, जो आईपीओ है, लिस्टिंग हो और काफ़ी अच्छे बेहतर परिणाम ये शेयर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसकी जो गेनिंग है 30% के आसपास होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा चैनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।